यूहन्ना की पहली पत्रि अध्याए ए उस जीवन के वचन के विशय में, जो आदि से था, जिसे हमने सुना, और जिसे अपनी आँखों से देखा, वरन जिसे हमने ध्यान से देखा, और हातों से चुआ, ये जीवन प्रगट हुआ और हमने उसे देखा और उसकी गवाही देते हैं और तुम्हें उस अनंत जीवन का समाचार देते हैं जो पिता के साथ था और हम पर प्रकट हुआ जो कुछ हमने देखा और सुना है उसका समाचार तुम्हें भी देते हैं इसलिए के तुम भी हमारे साथ सहभागी हो और हमारी ये सहभागिता पिता के साथ और उसके पुत्र येशु मसी के साथ है और ये बाते हम इसलिए लिखते हैं के हमारा आनंद पूरा हो जाए जो समाचार हमने उससे सुना और तुम्हें सुनाते हैं वो ये है के परमेश्वर जोती है और उसमें कुछ भी अंधिकार नहीं यदि हम कहीं के उसके साथ हमारी सहभागिता है और फिर अंधिकार में चलें तो हम झूटे हैं और सत्य पर नहीं चलते पर यदी जैसा वह जूती में है वैसे ही हम भी जूती में चलें तो एक दूसरे से सै भागिता रखते हैं और उसके पुत्र यिशु का लोहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है यदी हम कहें के हम में कुछ भी पाप नहीं तो अपने आपको धोखा देते हैं और हम में सत्य नहीं यदी हम अपने पापों को मान लें तो वह हमारे पापों को ख्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग के और धर्मी हैं यदि कहें के हमने पाप नहीं किया, तो उसे जूठा ठहराते हैं, और उसका वचन हम में नहीं है। हे मेरे बाल को, मैं ये बातें तुम्हें इसलिए लिखता हूँ, के तुम पाप ना करो, और यदि कोई पाप करे, तो पिता के पास हमारा एक सहायक है, अर्थार्थ, धार्मिक, येशु, मसी, और वही हमारे पापों का प्राइश्चित है, और केवल हमारे ही नहीं, वरन सारे जगत के पापों का भी। यदि हम उसकी आग्याओं को मानेंगे, तो इससे हम जान लेंगे, के हम उसे जान गए हैं। जो कोई ये कहता है, कि मैं उसे जान गया हूँ, और उसकी आग्याओं को नहीं मानता, वै जुटा है, और उसमें सत्य नहीं, पर जो कोई उसके बजन पर चले, उसमें सच मुछ परमेश्वर का प्रेम सिध्ध हुआ है। हमें इसी से मालूम होता है, के हम उसमें हैं, जो कोई ये कहता है, कि मैं उसमें बना रहता हूँ, उसे चाहिए, के आप भी वैसा ही चले, जैसा वै चलता था। हे प्रियो, मैं तुम्हें कोई नई आग्या नहीं लिखता, पर वही पुरानी आग्या, जो आरंभ से तुम्हें मिली है, ये पुरानी आग्या वह वचन है, जिसे तुमने सुना है, फिर मैं तुम्हें नई आग्या लिखता हूँ, और ये तो उसमें और तुमें सच्ची ठहरती है, क्योंकि अंधकार मिठता जाता है, और सत्य की जोती अभी चमकने लगी है, जो कोई ये कहता है, कि मैं जोती में हूँ, और अपने भाई से बैर रखता है, वह अब तक अंधकार ही में है, जो कोई अपने भाई से प्रेम रखता है, वह जोती में रहता है, और ठोक और नहीं खा सकता पर जो कोई अपने भाई से बैर रखता है वह अंधकार में है और अंधकार में चलता है और नहीं जानता कि कहां जाता है क्योंकि अंधकार ने उसकी आखें अंधी कर दी हैं हे बालको मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ के उसके नाम से तुम्हारे पाप शमा हुए हे पित्रो मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ के जो आदी से है तुम उसे जानते हो हे जवानो मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ के तुमने उस दुष्ट पर विजय पाई है हे लड़को मैंने तुम्हें इसलिए लिखा है के तुम पिता को जान गए हो हे पित्रो मैंने तुम्हें इसलिए लिखा है के जो आदी से है तुम उसे जान गए हो हे जवानो मैंने तुम्हें इसलिए लिखा है कि तुम बलवन्त हो और परमेश्वर का वचन तुम में बना रहता है और तुम ने उस दुष्ट पर जय पाई है तुम ना तो संसार से और ना संसार में की वस्तूं से प्रेम रखो यदि कोई संसार से प्रेम रखता है जो उसमें पिता का प्रेम नहीं है क्योंकि जो कुछ संसार में है अर्थार्थ शरीर की अभिलाशा और आखों की अभिलाशा और जीविका का घमन वो पिता की ओर से नह परंतु संसार ही की ओर से है और संसार और उसकी अभिलाशाएं दोनों मिठते जाते हैं पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है वह सरवदा बना रहेगा हे लड़को यह अंतिम समय है और जैसा तुमने सुना है कि मसीही का विरोधी आने वाला है उसके अनुसार अब भी बहुत से मसीही के विरोधी उठे हैं इससे हम जानते हैं कि यह अंतिम समय है वे निकले तो हम ही में से पर हम में के थे नहीं क्योंकि यदि हम में के होते तो हमारे साथ रहते पर निकल इसलिए गए कि यह प्रकट हो के वे सब हम में के नहीं हैं और तुम्हारा तो उस पवित्र से अभिशेख हुआ है और तुम सब कुछ जानते हूँ, मैने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा कि तुम सत्ये को नहीं जानते हैं, पर इसलिए कि उसे जानते हूँ, और इसलिए कि कोई जूट सत्ये की ओर से नहीं. जूटा कौन है? केवल वह, जो येशु के मसी होने से इनकार करता है और मसी का विरोधी वही है, जो पिता का और पुत्र का इनकार करता है जो कोई पुत्र का इनकार करता है, उसके पास पिता भी नहीं जो पुत्र को मान लेता है, उसके पास पिता भी है जो कुछ तुमने आरंभ से सुना है वही तुम में बना रहे जो तुमने आरंभ से सुना है यदि वह तुम में बना रहे तो तुम भी पुत्र में और पिता में बने रहोगे और जिसकी उसने हमसे प्रतिग्या लिए वो अरंत जीवन है मैंने ये बातें तुम्हें उनके विशय में लिखी है जो तुम्हें भरमाते हैं और तुम्हारा वह अविशे जो उसकी ओर से किया गया तुम में बना रहता है और तुम्हें इसका प्रयोजन नहीं कि कोई तुम्हें सिखाए बरं जैसे वह अविशे जो उसकी ओर से किया गया तुम्हें सब बातें सिखाता है और यह सच्चा है जूटा नहीं और जैसा उसने तुम्हें सिखाया है वैसे ही तुम उसमें बने रहते हो निदान हे बाल को उसमें बने रहो के जब वह प्रकट हो तो हमें हियाव हो और हम उसके आने पर उसके सामने लज्जित ना हो यदि तुम जानते हो के वह धार्मिक है तो यह भी जानते हो के जो कोई धर्म का काम करता है वह उससे जनमा है अध्याए तीन देखो, पिदा ने हमसे कैसा प्रेम किया है, कि हम परमेश्वर की संतान कहलाएं, और हम हैं भी, इस कारण संसार हमें नहीं जानता, क्योंकि उसने उसे भी नहीं जाना. हे प्रियो, अभी हम परमेश्वर की संतान हैं, और अब तक यह प्रगट नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे, इतना जानते हैं कि जब वह प्रकट होगा, तो हम भी उसके समान होंगे, क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे, जैसा वह है, और जो कोई उस पर यह आशा रखता है वह अपने आपको वैसा ही पवित्र करता है, जैसा वह पवित्र है, जो कोई पाप करता है, वह विवस्था का विरोध करता है, और पाप तो विवस्था का विरोध है, और तुम जानते हो कि वह इसलिए प्रगट हुआ, कि पापों को हर ले जाए, और उसके सोभाव में प आना रहता है वह पाप नहीं करता जो कोई पाप करता है उसने ना तो उसे देखा है और ना उसको चाना है हे बाल को किसी के भर्माने में ना आना जो धर्म के काम करता है वही उसकी नाई धर्मी है जो कोई पाप करता है वह शैतान की ओर से है क्योंकि शैतान आरंबही से पाप करता आया है परमेश्वर का पुत्व इसलिए प्रगठ हुआ कि शैतान के कामों को नाश करे जो कोई परमेश्वर से जन्मा है वह पाप नहीं करता क्योंकि उसका बीज उसमें बना रहता है और वह पाप कर ही नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर से जन्मा है, इसी से परमेश्वर की संतान और शैतान की संतान जाने जाते हैं, जो कोई धर्म के काम नहीं करता, वह परमेश्वर से नहीं, और नए वह जो अपने भाई से प्रेम नहीं रखता, क्योंकि जो समाचार तुमने आरंबह से सुना वह यह है कि हम एक दूसरे से प्रेम रखें और कैन के समान न बने जो उस दुष्ट से था और जीस ने अपने भाई को घात किया और उसे किस कारण घात किया इस कारण कि उसके काम बुरे थे और उसके भाई के काम धर्म के थे यह भायो यदि संसार तुम से बैर करता है तो अचंभा ना करना हम जानते हैं कि हम मृत्यू के पार होकर जीवन में पहुचे हैं क्योंकि हम भायों से प्रेम रखते हैं जो प्र और तुम जानते हो कि किसी हथ्यारे में अनंत जीवन नहीं रहता। हमने प्रेम इसी से जाना कि उसने हमारे लिए अपने प्राण दे दी और हमें भी भाईयों के लिए प्राण देना चाहिए। पर जिस किसी के पास संसार की संपत्ती हो और वह अपने भाई को कंगाल देखकर उस पर तरस खाना ना चाहे, तो उसमें परमेश्वर का प्रेम क्यों कर बना रह सकता है? यह बाल को हम वचन और जीव ही से नहीं, पर काम और सत्य के द्वारा भी प्रेम करें इसी से हम जानेंगे कि हम सत्य के हैं और जिस बात में हमारा मन हमें दोश देगा, उसके विशय में हम उसके सामने अपने अपने मन को धाणस दे सकेंगे क्योंकि परमेश्वर हमारे मन से बड़ा है और साब कुछ जानता है हे प्रियो यदि हमारा मन हमें दोश ना दे तो हमें परमेश्वर के सामने हिया होता है और जो कुछ हम मांगते हैं वो हमें उससे मिलता है क्योंकि हम उसकी आज्याओं को मानते हैं और जो उसे भाता है वही करते है और उसकी आज्या ये है कि हम उसके पुत्र यिशु मसीह के नाम पर विश्वास करें और जैसा उसने हमें आज्या दी है उसी के अनुसार आपस में प्रेम रखें और जो उसकी आज्याओं को मानता है वो इसमें और यहें उसमें बना रहता ह और इसी से, अर्थार्थ उस आत्मा से, जो उसने हमें दिया है, हम जानते हैं कि वह हम में बना रहता है। अध्याए चार हे प्रियो, हर एक आत्मा की प्रतीती ना करो, वरन आत्माओं को पर्खो, कि वे परमेश्वर की ओर से हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत से जुठे भविश्य दक्ता जगत में निकल खड़े हुए हैं। परमेश्वर का आत्मा, तुम इसी रीती से पहचान सकते हो, कि जो कोई आत्मा मान लेती है, कि येश्व मसी शरीर में होकर आया है, वह परमेश्वर की ओर से हैं। जो कोई आत्मा येश्व को नहीं मानती है, वह परमेश्वर की ओर से नहीं है। और वही तो मसीह के विरोधी की आत्मा, जिसकी चर्चा तुम सुन चुके हो, कि वह आने वाला है, और अब भी जगत में है। हे वालको, तुम परमेश्वर के हो, और तुम ने उन पर जय पाई है, क्योंकि जो तुम में है, वह उससे जो संसार में है, बड़ा है, वे संसार के हैं। इस कारण वे संसार की बातें बोलते हैं, और संसार उनकी सुनता है, हम परमेश्वर के हैं। जो परमेश्वर को जानता है, वे हमारी सुनता है, जो परमेश्वर को नहीं जानता, वे हमारी नहीं सुनता। इसी प्रकार हम सत्य की आत्मा और ध्रम की आत्मा को पहचान लेते हैं। हे प्रियू, हम आपस में प्रेम रखें। प्रेम परमेश्वर से है, और जो कोई प्रेम करता है, वह परमेश्वर से जन्मा है। और परमेश्वर को जानता है। जो प्रेम नहीं रखता वह परमेश्वर को नहीं जानता क्योंकि परमेश्वर प्रेम है जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है वह इससे प्रकट हुआ कि परमेश्वर ने अपने इकलावते पुत्र को जगत में भेजा है कि हम उसके द्वारा जीवन पाएं प्रेम इसमें नहीं कि हमने परमेश्वर से प्रेम किया पर इसमें है कि उसने हमसे प्रेम किया और हमारे पापों के प्राश्चित के लिए अपने पुत्र को भेजा हे प्रियो जब परमेश्वर में हमसे ऐसा प्रेम किया तो हमको भी आपस में प्रेम रखना चाहिए परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा यदि हम आपस में प्रेम रखें तो परमेश्वर हम में बना रहता है और उसका प्रेम हम में सिद्ध हो गया है इसी से हम जानते हैं के हम उसमें बने रहते हैं और वह हम में क्योंकि उसने अपने आत्मा में से हमें दिया है और हमने देख भी लिया और गवाही देते हैं के पिता ने पुत्र को जगत का उदार करता करके भेजा ले जो कोई यह मान लेता है कि येशु परमेश्वर का पुत्र है परमेश्वर उसमें बना रहता है और वह परमेश्वर में और जो प्रेम परमेश्वर हम से रखता है उसको हम जान गए और हमें उसकी प्रतीती है परमेश्वर प्रेम है जो प्रेम में बना रहता है वह परमेश्वर में बना रहता है और परमेश्वर उसमें बना रहता है इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन किया हो क्योंकि जैसा वह है वैसे ही संसार में हम भी है प्रेम में भै नहीं होता वरन सिद्ध प्रेम भै को दूर कर देता है क्योंकि भै से कश्ट होता है और जो भै करता है भै प्रेम में सिद्ध नहीं हुआ हम इसलिए प्रेम करते हैं कि पहले उसने हम से प्रेम किया यदि कोई कहे कि मैं परमेश्वर से प्रेम रखता हूं और अपने भाई से पैर रखे तो वह जूठा है क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता तो वह परमेश्वर से भी जिसे उसने नहीं देखा प्रेम नहीं रख सकता और उससे हमें यह आग्या मिली है, कि जो कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है, वह अपने भाई से भी प्रेम रखे। जिसका यह विश्वास है, कि येशु ही मसीह है, वो परमेश्वर से उत्पन हुआ है, और जो कोई उत्पन्द करने वाले से प्रेम रखता है, वो उससे भी प्रेम रखता है, जो उससे उत्पन हुआ है। जब हम परमेश्वर से प्रेम रखते हैं और उसकी आज्याओं को मानते हैं तो इसी से हम जानते हैं कि परमेश्वर की संतानों से प्रेम रखते हैं परमीश्वर का प्रीम ये है कि हम उसकी आज्याओं को माने हैं, उसकी आज्याएं कठिन नहीं हैं, क्योंकि जो कुछ परमीश्वर से उत्पन हुआ है, वह संसार पर जय प्राप्त करता है, और वह विजय जिस से संसार पर जय प्राप्त होती है, हमारा विश्वास है, संसार पर जै पाने वाला कौन है केवल वै जिसका यह विश्वास है कि येशू परमेश्वर का पुत्र है येही है वो जो पानी और लोहू के द्वारा आया था अर्थार्थ येशू मसी वो ना केवल पानी के द्वारा वरन पानी और लोहू के द्वारा आया था और जो गवाही देता है वह आत्मा क्योंकि आत्मा सत्य है और गवाही देने वाले तीन हैं आत्मा, पानी और लोहू तीनों एक ही बात पर सम्मत हैं जब हम मनुशु की गवाही मान लेते हैं तो परमेश्वर की गवाही तो उससे बढ़कर है और परमेश्वर की गवाही यह है कि उसने अपने पुत्र के विशय में गवाही दी है जो परमेश्वर के पुत्र पर विश्वास करता है वो अपने जिसने परमेश्वर की प्रतीती नहीं की उसने उसे जूठा ठहराया क्योंकि उसने उस गवाही पर विश्वास नहीं किया जो परमेश्वर ने अपने पुत्र के विश्वय में दिये वैगवाई यह है कि परमेश्वर ने हमें अनन्त जीवन दिया है यह जीवन उसके पुत्र में है जिसके पास पुत्र है उसके पास जीवन है और जिसके पास परमेश्वर का पुत्र नहीं उसके पास जीवन भी नहीं है मैंने तुम्हें जो परमेश्वर के पुत्र के नाम पर विश्वास करते हो, इसलिए लिखा है, के तुम जानो कि अनंत जीवन तुम्हारा है, और हमें उसके सामने जो हियाव होता है, वो ये है, कि यदि हम उसकी इच्छा के अनुसार कुछ मांगते हैं, तो वो हमारी सुनत है, और जब हम जानते हैं, कि जो कुछ हम मांगते हैं, वो हमारी सुनता है, तो ये भी जानते हैं, कि जो कुछ हमने उससे मांगा, वो पाया है, यदि कोई अपने भाई को ऐसा पाप करते देखे, जिसका फल मृत्यू ना हो, तो बिन्ती करे, और परमेश्वर उसे उनके लिए जिन्होंने ऐसा पाप किया है जिसका फल मृत्यू ना हो जीवन देगा पाप ऐसा भी होता है जिसका फल मृत्यू है इसके विशय में मैं बिरती करने के लिए नहीं कहता सब प्रकार का अधर्म तो पाप है परंतु ऐसा पाप भी है जिसका फल मृत्यू नहीं हम जानते हैं कि जो कोई परमेश्वर से उत्पन हुआ है वह पाप नहीं करता पर जो परमेश्वर से उत्पन हुआ उसे वह बचाये रखता है और वह दुष्ट उसे छूने नहीं पाता हम जानते हैं कि हम परमेश्वर से हैं और सारा संसार उस दुष्ट के वश में पड़ा है और ये सभी जानते हैं कि परमेश्वर का पुत्र आ गया है और उसने हमें समझ दी है कि हम उस सच्चे को पहचाने और हम उसमें जो सत्य है अर्थार्थ उसके पुत्र येशु मसी में रहते, सच्चा परमेश्वर और अनंत जीवन यहीं है, हे वालकू अपने आपको मूरतों से बचाए रखो